जय जिनेंद्र, जय महावीर। आज मैं क्षमा पना पर्व, संवत्सरी पर्व, उसके बारे में बताने आई हूँ। पर्युषण पर्व, पर्वाधिराज, पर्वों का राजा, हमने अभी बहुत तप त्याग से मनाए और आखिरी दिन क्षमापना संवत्सरी पर्व मनाते हैं। तो हम उस पर्व में हमको क्या करना चाहिए, हमको गुरु भगवंत हमेशा बताते हैं। आज हम उसमें कैसा त्याग पचकान करना है और दूसरों को क्षमा कैसे करना है उसके बारे में जानेंगे। खामेमी सव्वे जीवा सव्वे जीवा खमंतु में, मित्ती में सव्व भूयेसु वेर मज्जन के नहीं। मैं जगत के सभी जीवों को खमाती हूँ, जगत के सभी जीव मेरे दोष माफ करे, सभी जीव के साथ मेरी मित्रता है, किसी जीव के साथ मेरा वैर विरोध नहीं है।
फॉरगिवनेस, क्षमा, इसका अर्थ है माफ़ी देना, क्षमा देना। क्षमा देने से हमारी गिनती दुर्बल में नहीं, वीरों में होती है। इसीलिए कहा गया है क्षमा वीरस्य भूषणम। हम जब तक किसी को माफ़ी नहीं देते हैं ना, तब तक हमारे मन में सामने वाले के प्रति क्रोध, गुस्सा होता है। इससे हमारे विवेक गुणों का नाश होता है, झगड़े और बढ़ जाते हैं, मोहनीय कर्म का बंध होता है, अपने भव बढ़ जाते हैं और मोक्ष से दूर रह जाते हैं। सहनशील बनने से क्रोध का नाश होता है। क्षमा देने वाला क्रोध करने वाले से महान होता है। शांति और सुख के लिए हमें अपने अंदर से इस क्रोध को, गुस्से को निकालना पड़ेगा। इसके लिए आप माफ़ी को महत्व दीजिए, सॉरी को महत्व दीजिए। खुद से गलती हो गई तो सॉरी बोल दीजिए और दूसरे से गलती हो गई तो माफ़ कर लीजिए। भला जब तक सॉरी कहने से प्रेम के पुल बन सकते हैं तो लंबे समय तक द्वेष की दीवारों से सर क्यों टकराया जाए। चलो आज हम आपको एक कहानी सुनाते हैं। दो दोस्त थे, चिंटू और पिंटू। चिंटू बहुत खुश था क्योंकि उसके पापा ने उसके लिए रेड कलर की कार लाए थे। वह खेल रहा था। पिंटू आया। खेलते खेलते पिंटू का पैर कार पर आ जाता है, कार टूट जाती है। चिंटू को गुस्सा आ जाता है, उसके साथ बात करना बंद कर देता है। पिंटू ने बहुत बार सॉरी कहा, फिर भी चिंटू नहीं माना। एक बार स्कूल में क्या हुआ पता है? एक बार स्कूल में चिंटू को पिंटू की ज़रूरत पड़ी, लेकिन वह कैसे बोल सकता था, उसे तो पिंटू पर गुस्सा था। लेकिन पिंटू समझ गया, दोस्तों के लिए वह सामने से चिंटू के पास गया, उसकी मदद कर दी। चिंटू रो पड़ा, उसे अपने किए पर पश्चाताप हुआ। उसने पिंटू से माफ़ी मांगी और कहा, कार तो आज है कल नहीं, लेकिन मुझे तेरे साथ ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए था। पिंटू ने भी सॉरी कहा और तुरंत माफ़ी दे दी। अब दोनों बेस्ट फ्रेंड बन गए।
तो आपको क्या सीख मिली? अगर पिंटू चाहता वह मदद कर, करने नहीं जाता, लेकिन क्षमा देना ही सच्चा गुण है। क्षमा देने से मोक्ष मिलता है। सहज क्षमा कर कब होती है पता है? जब सामने वाला व्यक्ति को निर्दोष मानता है। दुर्योधन से निपटने के लिए दुर्योधन बनने की जरूरत नहीं। सच तो यह है, अर्जुन बनकर ही दुर्योधन से निपटा जा सकता है। छोटी सी चिंगारी, छोटा सा छेद, छोटा सा शब्द भारी विनाश कर सकता है। वैसे ही छोटा सा क्रोध व्यक्ति को विनाश की ओर ढकेल सकता है। हमसे मिलकर कोई खुश हो या ना हो, मगर हमसे मिलकर कोई ना खुश न हो, इसका सदा ध्यान रखना चाहिए। स्वयं से स्वयं को जानने का पर्व, क्षमा भाव से ऊंचा उठने का पर्व, आत्मा से परमात्मा पद की ओर बढ़ने का पर्व है संवत्सरी पर्व, क्षमापना पर्व। जैन होना बड़ी बात नहीं है, जैन बनना दुर्लभ है। तो आओ हम सब Veer Ke superstar सबको क्षमा मांगे और सबको क्षमा कर दे। अभी तक मैंने कोई वीडियो में किसी के मन दुखने के विरुद्ध बात कही हो, आगम के विरुद्ध कोई बात कही हो, तो मैं सबको दिल से क्षमा मांगती हूँ।
कद बड़ा है न पद बड़ा है, गलतियों को माफ़ कर दे, वह सबसे बड़ा है। दो हाथों से हम दस लोगों को नहीं हरा सकते हैं, पर दोनों हाथ जोड़कर करोड़ों लोगों के दिल में जगह बना सकते हैं, उनको जीत सकते हैं। तो आओ हम आज दोनों हाथ जोड़कर सबको क्षमा करते हैं, क्षमा मांगते हैं। I am sorry, ख़त्म करो कहानी पुरानी। I am sorry, ख़त्म करो कहानी पुरानी। तो आओ ये क्षमापना में हम सबको क्षमा करके क्षमा पना पर्व मनाते हैं। सब लिटिल स्टार सभी बड़ों को, छोटों को I am sorry कहोगे। जय जिनेंद्र, जय महावीर।